Hello friends, welcome back to pretty corner. Radhe Radhe दोस्तों, और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि करवा चौथ का उद्यापन या उज्मन आप किस तरीके से कर सकते हैं, सरल तरीके से। तो पहले बात तो मैं आपको ये बता दूं कि करवा चौथ का जो उद्यापन है ना, तो वो आप थोड़ी बड़ी उम्र होने के बाद ही करें, मतलब छोटी उम्र में या जैसे शादी को थोड़े साल हुए हों तो नहीं किया जाता है। तो आप कम से कम तो तेरह चौदह व्रत करें, उसके बाद ही इसका उद्यापन करें, उससे पहले हो सके तो ना करें।
और जब भी आप इसका उद्यापन करेंगे तो उद्यापन कैसे करना है चलिए देख लेते हैं। तो सबसे पहले ना आपको नोतना होता है, मतलब बोलना होता है किसी को भी कि भाई मैं इस बार इस साल जिमा रही हूँ या उज्जमन कर रही हूँ तो आपको मेरे घर आना है। क्योंकि अगर आप बोलेंगे नहीं ना और एंड मौके पे बोलेंगे तो हो सकता है आपके आसपास किसी और ने कर रखा हो, तो लास्ट मोमेंट पे जो है ना नहीं आ पाएंगी लेडीज़। तो देखिए इस तरीके से ना आप ये मेहंदी की कौन या पैकेट वाली मेहंदी कोई भी दे दीजिएगा और उसके बाद उनको बोल दीजिएगा कि भाई इस बार मैं ही कर रही हूँ उज्जमन और मेरे घर पे ही आना। अगर आप खाना खिलाएं तो आप खाने का भी नोता दे सकते हैं कि व्रत भी वहीं पर खोल लेना, नहीं तो आप कह दीजिएगा कि कथा मेरे घर सुनिएगा।
और इस तरीके से आप उन्हें नोच सकते हैं। तो अब देख लेते हैं हमें क्या क्या सामान चाहिएगा। तो देखिए हमें ना चौदह जोड़े जिमाने होते हैं। तो एक तो आप कोई अपनी सास या नंद उनको जिमाएंगे और उसके अलावा आप तेरह लोगों को जिमाएंगे, मतलब तेरह जोड़ों को। तो देखिए जो आप एक जने को जिमाए ना, हो सके तो अपनी सास को, नंद को या फूफस को ही जिमाएं, ये आपके मतलब खास लोगों को ही दें आप, जो आपके आसपास के ही हों। तो देखिए एक साड़ी देंगे आप, एक पैंट शर्ट देंगे, तो एक जोड़ा तो ये हो जाएगा। और उसके ऊपर ना आप इस तरीके से सुहाग का सामान रखेंगे। तो एक जोड़े पे तो आप पूरा हो सके सोलह सिंगार का सामान रखिएगा जरूर, बाकियों पे आप कम रख सकते हैं तेरह जोड़ों पे, पर एक को तो आपको प्रॉपर सारी चीजें देनी होती है। तो ये देखिए ये हमने जो है ना सुहाग का सामान रख लिया है। और उसके बाद ये देखिए ये जो करवा होता है ना, इस तरीके का खांड का आता है, ये ले लेंगे और इसमें हमें खील भर लेनी है। तो हमें ये भी चौदह लेने होते हैं और मैंने साथ में यहाँ ना पताशे भी रख लिए हैं। तो बाकी तेरह जगह तो आप पताशे बेशक मत दीजिएगा, लेकिन एक जगह पे तो इस तरीके से थोड़े से पताशे करवा और इसमें खील डाल के, ये देखिए इसी तरीके से ना एक पॉलीथीन या पैकेट बना लीजिएगा ताकि ये गिरे नहीं, क्योंकि खील खिंडती रहती है फिर। देखिए इस तरीके से ये हमने साड़ी ले ली, सुहाग का सामान ले लिया और अब हम ये ले लेंगे लोटा। तो आपको इस तरीके के ना लोटे भी बांटने होते हैं, आप चाहे तो तांबे का, पीतल का, चांदी का, अपनी यथाशक्ति अनुसार दे सकते हैं। तो इस तरीके के लोटे ले सकते हैं, छोटा या बड़ा जैसा आप लेना चाहें। और अगर आप लोटा नहीं लेना चाहते तो आप इस तरीके का ग्लास भी दे सकते हैं। तो ये देखिए इस तरीके का हम या तो ग्लास ले लेंगे या फिर इस तरीके का लोटा ले लेंगे, दोनों में से आप कुछ भी चीज़ ले सकते हैं। तो जो भी आप लेंगे आपको चौदह लेनी है।
और उसके बाद ये देखिए दक्षिणा लेंगे हम, तो आपको दोनों पे, जैसे लेडीज़ के कपड़ों पे भी और जेंट्स के पे भी, दोनों पे दक्षिणा रखनी है। तो यथाशक्ति अनुसार आप कम या ज़्यादा कुछ कितनी भी जो है दक्षिणा रख दीजिएगा। तो इस तरीके से ये हम एक पैकेट हमारा ये बन जाता है। और जो ये हम एक मेन जोड़ा जिमाते हैं ना, उसको हम ये बिछवे और चांदी की पजेब और ये देखिए इस तरीके से और नाक का मोती देते हैं। तो ये आप चाहें तो जैसे भारी दे सकते हैं, हल्के दे सकते हैं अपने हिसाब से। और अगर आप पे नहीं बन पड़ता तो आप नोज पिन स्किप कर सकते हैं, खाली बिछवे और पजेब दे दीजिए। और हो सकता है तो आप पांच चीज़ भी दे सकते हैं, इसी के साथ साथ आप कुछ गोल्ड की रिंग वगैरह या इयरिंग वगैरह भी दे सकते हैं। ये यथाशक्ति अनुसार आप बढ़ा या घटा सकते हैं। तो ये हमने एक पैकेट तैयार कर लिया। और अब आपने अगर घर पे जिमाने के लिए बुलाया होगा तो, तो आप इन दोनों को खाना ही खिलाएंगे प्रॉपर, जैसे हम लोग रात को जब चांद निकलेगा उसके बाद। लेकिन अगर आपने नहीं जिमाया, मतलब बुलाया है खाने के लिए, और कई बार कई लोग सोचते हैं कि अपने घर पे ही व्रत खोलें, तो आप ना इस तरीके से मिठाई का डिब्बा दे सकते हैं। तो आप एक मिठाई का डिब्बा दे दीजिएगा, या फिर आप इस तरीके से ये देखिए लड्डू और जो मठड़ी होते हैं ना, ये दे सकते हैं। तो आप या तो पूरा डिब्बा दे दीजिए या इस तरीके से मट्ठी और लड्डू भी आप दे सकते हैं। और आप चाहें तो पेठे की मिठाई दे दीजिए या कोई और भी आप खाने पीने का मतलब कुछ दीजिएगा साथ में। खाली आप मतलब कपड़े वगैरह नहीं मिनसेंगे, उनके साथ आपको खाने की भी कोई ना कोई चीज़ ज़रूर देनी होती है। और आप अपनी श्रद्धा के हिसाब से इसे घटा बढ़ा सकते हैं और राशन का सामान भी बढ़ा सकते हैं। और ये तो आप अपनी सास को, नंद को, फूफस को, जिठानी को या जेठ की लड़की को देंगे। और इसके अलावा जो आप तेरह लोगों को देंगे तो देखिए, या तो आप अगर मतलब नहीं इतना बजट आपका है, कम बजट में करना चाहते हैं, तो आप इस तरीके के जो ब्लाउज पीस आते हैं ना वो वो दे सकते हैं। लेकिन आप रंग का ध्यान रखिएगा, आप नीला काला रंग ना लें, साड़ी का भी ब्लाउज का भी आप थोड़े से ऐसे पिंक, ग्रीन, येलो ये कलर ले लीजिएगा। और अगर आपको थोड़ा सा मतलब बजट की कोई प्रॉब्लम नहीं है तो आप ना इस तरीके से जोड़े बना लीजिएगा, एक एक साड़ी एक एक पैंट शर्ट। तो देखिए जैसे मैंने यहाँ दो जोड़े दिखाए हैं आपको, इसी तरह से आपको तेरह लेने हैं। हर साड़ी के ऊपर आप पैंट शर्ट भी ज़रूर रखिएगा और इनमें ना आप कलावा बांध लीजिएगा। और अगर आपको नहीं साड़ी और पैंट शर्ट करने तो आप खाली ये ब्लाउज पीस ले सकते हैं, मतलब तेरह जगह पर एक जगह तो आपको साड़ी और पैंट शर्ट ज़रूर लेने हैं। और अब इसके ऊपर ना हम इस तरीके से ये देखिए पाउच बना देते हैं, पोटलियाँ बना देते हैं छोटी छोटी सी। तो आपको ये पोटलियाँ भी ना तेरह जगह बनानी होगी। तो देखिए इसमें हम सुहाग का सामान रख देते हैं। तो देखिए आप ये देखिए इस तरीके से या तो चूड़ी एक दर्जन ले सकते हैं, दो दर्जन ले सकते हैं, या लाख के कड़े ले सकते हैं दो दो, या पूरा लाख का चूड़ा ले सकते हैं। तो आप इसमें सुहाग का सामान डालना होगा हमें बेसिकली। तो इस तरीके से देखिए सिंदूर, मेहंदी, काजल, नेल पेंट, रबड़ बैंड जो आता है बालों में लगाने वाला, कोम। तो या तो आप पांच चीज़ें ले लीजिएगा, सात ले लीजिएगा, ग्यारह ले लीजिएगा, और अगर आप चाहें तो आप सोलह चीज़ें भी ले सकते हैं। तो आप जो भी आपको लगे इजी चीज़ें हों, जो आपको लगे जितना आप देना चाहें वो आप इस तरीके से ले लीजिएगा और इस पोटली में इस तरीके से डाल दीजिएगा।
और हमें ये सेम चीज़ें जो है ना तेरह जगह रखनी होगी। और जब मेरी सासू माँ ने उजमन किया था तो इसमें साथ में ना एक एक हर एक बैग में एक एक चांदी का छल्ला भी डाला था। तो अगर आप चाहें तो या तो चांदी का छल्ला डाल सकते हैं इस पोटली में, या फिर आप जो है ना चुटकी भी डाल सकते हैं एक एक पेयर। तो क्योंकि चांदी के छल्ले से अर्घ भी दिया जाता है ना, तो करवा चौथ वगैरह में अर्घ का विशेष महत्व होता है, तो लोटा और छल्ला भी दिया जाता है। तो आप चाहें तो डाल सकते हैं, नहीं तो कोई ज़रूरी नहीं है, आप स्किप भी कर सकते हैं। और इसी तरीके से आप तेरह जगह ये भी सामान बना लेंगे। और उसके बाद ये जो हमारे करवे होते हैं ना, ये खांड वाले करवे होते हैं, ये भी हमें और लेने हैं तेरह। तो ये हमें ये करवे भी चौदह लेने होते हैं। और जैसे कि मैंने आपको बताया, इसमें आप पताशे स्किप कर सकते हैं, जो आप तेरह जगह लेंगे उसमें खाली आप खील भर के भी रख सकते हैं। और अब आप जैसे मैंने आपको बताया, अगर आप जिमा रहे हैं तो, तो आप खाना ही खिलाएंगे, और अग, या तो आप साथ में उसके खाने के अलावा भी ये डिब्बा बना के दे सकते हैं, चार मट्ठी चार लड्डू का। या अगर आप घर पर देकर आ रहे हैं सबको, जैसे आपने घर पे खाने पे नहीं बुलाया है, सिर्फ कथा के टाइम पे बुला दिया था, तो आप ये इस तरीके से ना ये पूरा एक पैकेट बना लीजिएगा और ये एक एक डिब्बा तैयार कर लीजिएगा खाने का। तो ये आप दे के आ सकते हैं। आप चाहें तो पेठे की मिठाई ले लीजिएगा आधा किलो का, या आधा किलो का और कोई डिब्बा ले सकते हैं, आप वो भी दे सकते हैं, किलो का या आधा किलो का। उसके बाद आपको अपने पल्ले में थोड़ा सा जल लेकर ना इस तरीके से दोनों बार हाथ फिरा के इसे मिनसना है। मिनसना आपको जरूर है, बिना मिनसे जो है ना आपका जो उजमन लगेगा नहीं, तो आप इसे मिनसिएगा जरूर इस तरीके से घुमा के पल्ले से, पीलिए के पल्ले से, और फिर चुचकार लीजिएगा इस तरीके से। और उसके बाद आप चाहें तो इन्हें दे के आ सकते हैं, चाहे तो घर पे बुला के भी दे सकते हैं।
या फिर आप उन्हें दोपहर में जब कथा का टाइम होता है उस टाइम पे आप उन्हें बुला सकते हैं, पहले साथ में बिठा के कथा करवा लीजिएगा और उसके बाद आप जो है ना इन सबको मिनस के और सबको उसी टाइम दे दीजिएगा। तो उससे वो लोग अपने घर पे भी व्रत खोल लेंगे और आपके घर पे भी कथा हो जाएगी और आपके घर पे भी वो लोग आ जाएंगे। या फिर आप खुद जाकर हर किसी के घर पर इसे दे के आ सकते हैं। तो इस तरह से आप बहुत ही सरल तरीके से कर सकते हैं अपना करवा चौथ का उजमन या उद्यापन। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और अगर आपको मेरा चैनल पसंद आ रहा हो, इस तरह की और वीडियो आप देखना चाहते हो तो शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।